इस न्यूज के प्रायोजक है Metro bike, car, truck, inverter, battery sales and service centre, Vapi चार रास्ता। Contact eight double zero zero three six double zero double one.
કાલે શું થયેલું હતું કે સ્કૂલમાં?
અને મારેલું.
કોણે મારેલું?
બે ફરી ટીચર ફરી તો ફરી
બ્લેક ડ્રેસ વાળી ટીચર, ચશ્મા વાળી? કેમ મારેલું તને? કાં મારેલું તને?
પાછો
પાછળ? કેવી રીતે મારેલું?
આમ.
હાથથી મારેલું?
હમ.
હાનાથી મારેલું?
હાથી.
હાથથી?
હમ.
કેવી રીતે મારેલું તને?
હમ. ફૂટી.
જોરથી મારેલું?
હમ.
બીજા કોને મારેલું?
પેલા તો ફરી.
પેલા હમજત તારો ફ્રેન્ડ છે, એને બી મારેલું?
હા. અંકા. હા.
એને બી માર્યું તું?
હા.
અચ્છા.
मैं Sonia Chauhan, dare to share and newspaper and public voice से आज मोटी दमन कोस्टल पुलिस स्टेशन के बाहर खड़ी हूँ, जहाँ पर मेरे साथ एक स्कूल एक पेरेंट जुड़े हैं। जी बता दूँ, ये पाँच साल का एक बच्चा है जिसकी कंप्लेंट लेकर ये पेरेंट यहाँ पर पुलिस स्टेशन पे यहाँ आए हैं और यहाँ पर आज ये पाँच साल के बच्चे को न्याय मांगने के लिए मजबूर किया जा रहा है। अब वो जानते हैं उस पेरेंट की ज़ुबानी कि उस बच्चे के साथ क्या हुआ है। आइए जानते हैं। मैडम नमस्कार, आपका नाम
मेरा नाम विभा कंजर है।
और सर आपका नाम?
जतिन कणजय।
जतिन भाई एंड मैडम विभा, आप का ये जो बच्चा है पाँच साल का और आपने यहाँ पर आज पुलिस स्टेशन पे खड़े हैं, क्या जान सकते हैं कि क्यों इस पाँच साल के बच्चे के लिए आपको आज ये पुलिस स्टेशन तक आना पड़ा?
मैम कल है ना मेरा बच्चा आया स्कूल से वैन में बैठ के, और वैन में से जैसे ही उतरा ना उसने रोना चालू कर दिया और एकदम ज़ोर ज़ोर से बोला, मम्मा मुझे टीचर ने बहुत ज़ोर से मारा। और मैंने घर पे जाके तुरंत उसका यूनिफॉर्म निकाल के देखा तो पीछे इतना मतलब मारा था ना उसको, हाथ से मारा था, उसका निशान था। मैंने तुरंत फ़ोटो निकाली और टीचर को मैंने सेंड किया, तो टीचर ने बोला ऐसा हो ही नहीं सकता वो बच्चा। मैं बोला नहीं आप उसको टीचर है उनको आप पूछिए। तो उसने बोला कि वो खाली है ना बच्चे को खाली ज़ोर से पकड़ा था, वो लोग खेल रहे थे तो ज़ोर से, अगर ज़ोर से पकड़ा होता तो हाथ में निशान होता, पीठ पीछे निशान नहीं रहता। और बच्चा रो रो के, टीचर ने टीचर को मैंने फ़ोन किया कि आप बच्चे से सुन लीजिए, और बच्चे ने भी बोला कि मैम मुझे ब्लैक ड्रेस वाली चश्मा पहनी हुई टीचर है, उसने मुझे बहुत ज़ोर से मारा। तो उसने बोला नहीं नहीं ये तो बच्चे का स्किन सेंसिटिव रहता है तो इसकी वजह से ऐसा हो जाता है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। फिर हम लोग प्रिंसिपल के पास मेरे हस्बैंड गए, ये तो रो के सो गया था तो मैं धूप में नहीं ले जावे, मेरे हस्बैंड गए और जिसको जो दूसरा फ्रेंड है उसका हमजा करके उसकी मम्मी को मैंने फ़ोन फ़ोन किया कि क्या आपका बेटे को भी ऐसा हुआ? तो उसने बताया कि हाँ तीन दिन से मेरे बेटे को ऐसा मार रही है। मैंने बोला चल होगा, लेकिन आप बोल रहे हैं तो सही बात होगा। मैंने मेरे बच्चे पे ध्यान नहीं दिया। तो वो उसकी मम्मी और मेरे हस्बैंड गए तो प्रिंसिपल से बात की, तो प्रिंसिपल ने बोला कि हमारा, हमने बोला कि सी C T V footage check करवाइए, तो प्रिंसिपल ने बोला नहीं पासवर्ड नहीं है, हमारा डायरेक्टर के पास है, जैसे ही हमने पासवर्ड मिल जाएगा तो हम आपको सेंड कर देंगे। फिर शाम को मेरे हस्बैंड के ऊपर फ़ोन आया कि वो तो चूहा काट गया, हम वायर काट दिया, सी सी टी वी फुटेज नहीं मिल सकता आपको। क्या ऐसा हो सकता है? सब आ, सब क्लास में अगर सी सी टी वी फुटेज है तो क्या जूनियर के जी के बच्चे के रूम का ही चूहा काट डालता है? तो सुबह क्यों स्टेटमेंट चेंज आया? सुबह जब हम लोग इनके पापा गए थे तब क्यों किया कि हाँ पासवर्ड नहीं है, तुरंत नहीं देख सकती आप? बस मैं यही कहती हूँ कि मेरा बच्चा को इतना मारा, अभी बच्चे जाने के लिए भी मना करे, उसका फ्रेंड भी जाने के लिए मना करे, तो स्कूल के साथ हम बच्चे को भेजते हैं कि बच्चा अच्छा ये एजुकेशन प्राप्त करे, लेकिन बच्चे को ऐसे ही मारा जाता है तो बच्चा डर के स्कूल कैसे जाएगा?
मैडम, ये किस स्कूल की इंसिडेंट है और आपका बच्चा कौन सी स्कूल में पढ़ता है, कितने साल का आपका बच्चा है और कौन सी क्लास में पढ़ता है?
वात्सल्य स्कूल है मोटी दमन में, मेरा बच्चा पाँच साल का है, जूनियर के जी में पढ़ाई करता है।
अभी एडमिशन लिया है बच्चे ने?
हाँ, अभी एडमिशन लिया है, दस तारीख से मेरा बच्चा अप्रैल दस से जा रहा था। और बच्चे को नाश्ता भी दे रहे हैं तो नाश्ते के मतलब उसको ढोकड़ा दिला देते हैं, चटनी देते हैं और पानी पीने को भी मना करते हैं। मेरा बच्चा परसों भी आया और इतना पानी पीने के लिए बोल रहा था, टीचर उनको बोले कि नहीं पानी नहीं पीने का, ये छोटा बच्चा है, ये नहीं समझ रहा है। अगर हम हम इतने खाली एक किलोमीटर ही रहते हैं स्कूल से, अगर मेरा बेटा पाँच किलोमीटर दूर रहता, पानी नहीं पीना देता, तो क्या बच्चा तो स्कूल में वैन में ही सुन हो जाता, बेभान हो जाता। तो ऐसा कैसे मतलब वो लोग कर रहे हैं ऐसा? बच्चे हैं तो थोड़ा ध्यान देना चाहिए उनको। मतलब स्कूल बस यही कह रहे हैं कि अभी आप देखो क्या न्याय मिल सकता है हमको।
भाई, आपका क्या कहना है?
मेरा यही कहना है कि आज हमको एक्शन क्यों ले रहे हैं, क्योंकि आज हमारे बच्चे के साथ हुआ, कल किसी और बच्चे के साथ अनहोनी ना हो, उसके लिए हम आवाज़ उठा रहे हैं। ये स्कूल का पास्ट रिकॉर्ड भी बहुत ख़राब है, हमने इसको इंक्वायरी किया है और मैं इसके लिए बोल रहा हूँ, पहले भी हुआ है।
पहले भी बच्चों के साथ सब ऐसा ही हुआ है, दो तीन बच्चे के साथ भी ऐसा ही हुआ है
और अगर आपका सी सी फुटेज चूहा उसी दिन जाता है जब भी हम मांगते हैं, तो ये बराबर नहीं है। कल उठ के अगर टीचर ने मेरे बच्चे को सर पे कहीं पे मार लिया, कुछ हो गया, इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? इसके लिए हमें ये कंप्लेन कर रहे हैं।
भी है, अभी ऐसी इन्फॉर्मेशन भी आ रही थी जब आप बाहर निकले तो आप शायद बात कर रहे थे आपकी वाइफ के साथ कि बच्चे को मेडिकल के लिए ले जाने के लिए आपको बोला गया है, तो मुझे वो जानना है कि मेडिकल के लिए क्यों मांगा, आपको बोला गया कि ले जाना
नहीं, जो यहाँ पे सर है उन्होंने बोला कि बच्चे का मेडिकल करा लेते हैं तो देख लेते हैं क्या आता है। वो कल आते तो शायद अच्छा था बोले, मगर हम प्रिंसिपल की बात में आ गए, उन पे ट्रस्ट रखा, लेकिन उन्होंने हमारा ट्रस्ट रखा नहीं और शाम को फ़ोन करके बोल दिया ऐसा है, तभी हमको सब कार्यवाही आगे करनी है।
है। स्कूल के प्रिंसिपल का नाम?
हेनरी, जो टीचर ने मारा है उसका नाम कुछ शायद प्रतीक्षा है, लेकिन हमें उसके लिए एक्शन लेना है और हमें चाहिए ना।
कि दूसरे बच्चे के साथ ऐसा नहीं हो।
जी नमस्कार, मैं Sonia Chauhan, dare to share paper and public voice news channel से वात्सल्य स्कूल के बाहर खड़ी हूँ। मोटी दमन पटलारा के एरिया लगती है ये, जिसमें बताया गया था कि एक बच्चे को मारा गया है। जी हाँ, वो इंसिडेंट है वात्सल्य स्कूल मोटी दमन का। और ये बता दूँ, राइट टू एजुकेशन के एक्ट के अंडर कोई भी तरह का पनिशमेंट हम बच्चों को नहीं दे सकते, भले वो बड़े हों या छोटे हों। ये तो बहुत मासूम बच्चा है, पाँच साल का एक बच्चा है जिसे टीचर ने पीटा है। लेकिन पेरेंट जब यहाँ पर आए, उन्होंने मैनेजमेंट को अप्रोच करने की कोशिश की, प्रिंसिपल को अप्रोच करने की कोशिश की, तो प्रिंसिपल ने उनको बहुत ही उल्टा जवाब दिया है, या कि इसे ये कि टीचर को बुलाकर इसे सेटल करके इसे ये करते कि भाई चलिए गलती से लग गया होगा, नहीं, बट उन्होंने कहा कि हमारी जो सी सीसीटीवी की कैमरा की फुटेजेस है वो चूहे ने कुतर दी है, क्लास की हम आपको नहीं दिखा सकते, वगैरह वगैरह। बहुत ही मैं हर पेरेंट से दरख्वास्त करती हूँ कि जब भी आप अपने बच्चों के किसी स्कूल में रखते हैं तो अगर बच्चा आकर आपको बताता है कि टीचर ने मारा, तो प्लीज़ वो आपसे उम्मीद रखता है, क्यों आप उसके पेरेंट हैं तो वो आपसे ही प्रोटेक्शन की उम्मीद रखता है। तो अपने बच्चे को इग्नोर मत करिए और किसी टीचर को ऐसा राइट नहीं है या किसी स्कूल मैनेजमेंट को ये राइट नहीं है कि आपके बच्चे पे वो हाथ उठाए। जब आप अपने बच्चे को नहीं मार सकते तो कोई और क्यों मार सकता है। इसी तरह की इसी तरह मेरे चैनल पे बने रहिए।